विजनगर शेत्र में लकडी पीठे में भीशवर आग लग गई आग ने पास कही कॉटो गैरज को भी अपनी चपेट में ले लिया जिसमें पांच कार जल कर खाक हो गई मौके पर पहुँची फायर ब्रिगेट की चार गाड़ियों से फायर कर्मियों ने कड़ी मश्रकत के बाद आग पर काबू पाने का प्रयास किया लेकिन आग काबू से बाहर थी फिलाल आग जने के कारणों का खुलासा नहीं हो सका है गटना विजयनगर के बड़ी बमौरी की है यहां लकडी पीटेज में देर रात अचानक आग लग गए आग में गोदाम में रखी लाखो रुपे मूल की लकडी जल कर खाक हो गए आग ने देखते ही देखते विकराल रूप ले लिया जिसके बाद पास के ही एक आटो गारज सहएद एक गोदाम में आग की चपेट में आ गई आटो गारज में खड़ी चार कार में भी आग लग गई और जल कर वो खाक हो गई आग की सूचना पर मौके पर पहुँची फायर की चार टीमों ने आग को काबू करने के लिए कड़ी मशक्कत की लेकिन आग बढ़ती गई आग बे काबू हो गई और आग की इस घटना में लाखो रोपे का नुकसान की बात सामने आई है फलहाल आग कैसे लगी इसकी वज़ा साफ नहीं हो पाई है पास में दाले ना पास में लगी का टाल है उसके वज़ा से इनके गेरीज में आग लग गई इनको सुचना मिली थाने से पुलिस वालों ने फोन करा इनको तो यह अन्नु भाई का गेरीज है यह बमोरी आदर्स मेकेनिक नगर साय जी कलब रोगा इसी कारण हुआ है मतलब ताल के कारण है साजीत खान